सिंपल और घर के बेसिक मसालों से kabab की रेसिपी आज बनाएंगे, जो बिल्कुल ही स्ट्रीट पर kabab pav मिलता है, सेम वही टेस्ट आपको मिलेगा। बहुत ही जायकेदार होता है। तो इस रेसिपी को ट्राई करें। रेसिपी को बनाने के लिए कीमा लेंगे आधा किलो। कीमे को धोकर अच्छी तरह से स्क्वीज़ कर लेना है, पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। और जो यहाँ पर मैंने कीमा लिया है ना, वो बहुत ही मोटा है। तो अगर मोटा रहे कीमा तो आप इसमें मिक्सी के जार में डालकर इनको बारीक कर ले। बारीक करने के बाद एक बड़े से बॉल में डाल देना है। अब मैरिनेशन करने के लिए इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून हरी मिर्च का पेस्ट और साथ ही इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट एक बड़ा चम्मच, कुटा हुआ धनिया डालेंगे एक चम्मच, एक छोटा चम्मच कुटा हुआ लाल मिर्च ऐड करेंगे, चिली फ्लेक्स, इससे बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर ऐड करना है और अब इसमें डाल देंगे गरम मसाले का पाउडर आधा चम्मच, लाल मिर्च का पाउडर आधा चम्मच ऐड करेंगे। कीमे में डालेंगे एक बारीक कटी हुई प्याज, जिसका पानी मैंने अच्छे से हाथों से निकाल लिया है, और एक कप हरा धनिया और पुदीना के पत्ते काट कर डालेंगे, जिससे बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा। बहुत ही सिंपल मसाला इसमें यूज़ होता है और ये जो kabab है हमारा बनकर रेडी होता है ना, बहुत ही चटपटा सा होता है। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें डालें। और यहाँ पर मैंने दो ब्रेड की स्लाइस ले लिया है। अगर ब्रेड की स्लाइस नहीं है तो आप इसमें एक pav यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले ब्रेड की स्लाइस को हम पानी में भिगो देंगे और भिगोने के बाद जब ये पानी एब्जॉर्ब कर लेगा ना, तो इसको हाथों की मदद से इस तरीके से हल्का सा दबाकर सारा पानी स्क्वीज़ कर लेना है, निकाल लेना है। तो अगर आप pav ले रहे हैं या फिर ब्रेड ले रहे हैं, इस तरीके से बनाकर इसमें ऐड कर दें। खट्टे के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा चाट मसाला। अगर आपके पास नींबू है तो नींबू डाल सकते हैं और अच्छी तरह से सबको मिक्स कर लेना है। बिल्कुल दबा दबा कर हमें मिक्स करना है ताकि जो सब्जियां हमने इसमें ऐड करी है वो थोड़ा सा मैश हो जाए। तो अब इस मिक्सचर में डालेंगे बेसन दो छोटे चम्मच और अच्छे से दोबारा से मिक्स करेंगे। अगर मिक्स करते हुए आपको लगा कि आपका जो मिक्सचर है वो गीला है तो आप इसमें बेसन और भी ऐड कर सकते हैं। तीन से चार चम्मच छोटे डाल सकते हैं और दोबारा से अच्छे से जैसे हम आटा नीट करते हैं ना, गूंदते हैं, उस तरीके से इस kabab के मिक्सचर को गूंद लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये जो मिक्सचर है देखिए बिल्कुल kabab का शेप ले रहा है। इसी तरीके से आपको बना लेना है। अब चलिए kabab के साथ जो chutney सर्व होती है ना, वो बहुत ही टेस्टी होती है और जो kabab के टेस्ट को बढ़ा देती है। तो चलिए बना लेते हैं उसको भी। एक मिक्सी के जार में ले लेंगे एक कप हरा धनिया और कुछ पुदीना के पत्ते लेंगे। मैंने यहाँ पर आधा कप लिया है। तीन हरी मिर्च ले लेंगे। आप मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच खट्टी मीठी आम की chutney. अगर नहीं है तो आप इमली का पल्प ले सकते हैं या फिर इमली भिगो कर ले सकते हैं। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक, थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करेंगे जिससे हमारी chutney अच्छी स्मूथली तैयार हो जाए। इनको ग्राइंड कर लेंगे, बहुत बारीक सा पीस लेंगे। पीसने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही परफेक्ट आ चुका है। अब बिल्कुल इसी तरीके से आपको कलर मिलेगा और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो इनको एक बॉल में निकाल कर रख लेंगे। अब चलिए kabab फ्राई कर लेते हैं। kabab का जो मिक्सचर है काफ़ी अच्छे से रेस्ट हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से रेस्ट हो चुका है। तो सबसे पहले kabab बनाने के लिए दोनों हाथों को हम अच्छे से भिगो लेंगे और भिगोने के बाद एक छोटा सा पोर्शन लेंगे और उनको रोल करते हुए फ्लैट कर लेंगे। जैसे नॉर्मली kabab बनता है ना, इसी तरीके से आपको बना लेना है। फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर हैवी बॉटम तवा ले लिया है। अगर आप इन्हें नॉन स्टिक पैन में फ्राई करेंगे या फिर तवे में फ्राई करेंगे ना तो इसका कलर अच्छा नहीं आएगा और वो ज़्यादा टाइम ले लेता है। आयरन के तवे पे आप इन्हें फ्राई करें तो बिल्कुल परफेक्ट और जूसी बन के रेडी होगा। तो सारे kabab को इस तरीके से फ्राई कर लें। जब एक साइड इसका अच्छा सा कलर आ जाए तो इनकी साइड चेंज कर लेना है। kabab को फ्राई करते हुए फ्लेम को हमें लो रखना है। हल्की आंच में इनको kabab को फ्राई करना है और जैसे इसका एक अच्छा सा कलर आ जाए उसके बाद निकाल लें। सर्व करने के लिए मैंने यहाँ पर एक pav ले लिया है। pav में सबसे पहले chutney लगाएंगे और इस पर kabab की पीसेस रखेंगे। थोड़े से लच्छेदार प्याज डालेंगे। मैं यहाँ पर कम क्वांटिटी में chutney और kabab रख रही हूँ क्योंकि मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ, तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। पुदीना के पत्ते डालेंगे और इस तरीके से गर्मा गर्म आप ये बच्चों को बना कर दें, काफ़ी इंजॉय करेंगे। इस रेसिपी को आप एक बार तो ज़रूर ट्राई करें। I hope आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे, बाय बाय।